हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रदीप कुमार और आप देख रहे हैं A B C four you YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी टेक्स्ट के अंदर वीडियो को आप कैसे लगा सकते हैं। जैसे कि हम लोग पिछले वीडियो कई सारे ऐसे वीडियो देखे हैं जिसमें कि आप फोटो लगा सकते थे, लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कोई सा भी टेक्स्ट में किसी तरह का भी वीडियो आप किस तरह से लगा सकते हैं और उसे अपने इंट्रो बना सकते हैं, या फिर यूट्यूब पर आप लोग देखते होंगे जो म्यूजिक के चैनल होते हैं उसमें बहुत सारे इस तरह का मिल जाएगा देखने के लिए। तो इसी पे मैं इस वीडियो में बात करूंगा। तो चलिए अब अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो ये जो डिज़ाइन होगा हम photoshop सी एस सिक्स में बताऊंगा। अगर आपके पास photoshop सी एस सिक्स नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से एक लिंक मिलेगा वीडियो का, जो कि आप देख सकते हैं ये मोशन इफेक्ट वीडियो है, उसको डाउनलोड कर लेना है। आप कोई सा भी वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं। ये तो मैं जो यूज करूँगा उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो को आप क्या करेंगे, डायरेक्ट ड्रैग करके photoshop में ओपन कर सकते हैं। तो ये कुछ इस तरह से photoshop में ओपन हो जाएगा। तो इसमें कुछ ज़्यादा फालतू पार्ट है तो इसको क्या करेंगे, क्रॉप करेंगे। तो ये जो प्ले हेड है इसको इस तरह से आप अपने अनुसार इसको एडजस्ट करके और जहाँ तक जो इफ़ेक्ट आएगा, जैसे कि यहाँ से इफ़ेक्ट आना स्टार्ट है तो यहाँ से आप क्या करेंगे, क्रॉप करेंगे। इस तरह से जो फर्स्ट में ले जाएंगे अपने माउस पॉइंटर को तो इस तरह से ऑप्शन दिखेगा और यहाँ से इस तरह से क्रॉप कर लेना है, ठीक है। और इधर से भी आप चाहें तो यहाँ से पकड़ेंगे तो देखिए आपका जो माउस पॉइंटर है वो चेंज हो जाएगा, यहाँ लाएंगे तो। तो लगभग यहाँ तक आप रख लीजिए, जहाँ तक ये इफेक्ट दिख रहा है जहाँ तक आप रखिए, ठीक है। ये हो गया। अब हम बात करते हैं जैसे कि और भी देखिए, और भी इसमें है जो लिखा हुआ है, यहाँ से हमारा स्टार्ट है तो हम क्या करेंगे, यहीं तक हम क्रॉप करके रखेंगे। यहाँ से इस तरह से क्रॉप आप भी कर लीजिए कुछ ऐसे, ठीक है। ये हो गया। और यहाँ से आप क्या करेंगे, थोड़ा सा आप बड़ा कर लीजिए ताकि जो इफ़ेक्ट होगा वो आपको दिख सके। तो इतना ठीक है। अब क्या करेंगे, आप एक न्यू लेयर बना लीजिए। यहाँ से इस प्ले हेड को स्टार्टिंग में ही रखिए, उसके बाद एक न्यू लेयर बना लीजिए। इस लेयर में आप क्या करेंगे, ब्लैक कलर फिल करेंगे। तो यहाँ से जो बैकग्राउंड में ब्लैक कलर है तो इसको फिल करने के लिए कंट्रोल के साथ बैक स्पेस दबाएंगे तो इसमें कलर फिल हो जाएगा। सॉरी, देखिए अब भी क्या है, जो वीडियो का ग्रुप है उसी में ये लेयर बनना है, तो इसमें हमें नहीं बनाना है, अलग बनाना है। तो उसके लिए जो ये ग्रुप है, वीडियो का ग्रुप है, इस पे क्लिक करना है, इसको सिलेक्ट करके रखना है और यहाँ से न्यू लेयर बनाएंगे तो इसके ऊपर बनेगा। अब इसमें ब्लैक कलर फिल कर लेना है, ठीक है। उसके बाद टेक्स्ट टूल, जैसे कि टाइप टूल सिलेक्ट कर लीजिए यहाँ से, इसका शॉर्टकट की है टी।
उसके बाद जो भी टेक्स्ट लिखना हो आप लिख सकते हैं। तो मैं अभी एग्जांपल के लिए टी एक्स टी टेक्स्ट लिख लेता हूँ और यहाँ से डन, और उसके बाद कंट्रोल टी करके ट्रांसफॉर्म करके इसे आप अपने अनुसार बड़ा छोटा कर सकते हैं। और उसके बाद इसको आप सेंटर में रखना चाहें तो इस तरह से सेंटर में भी अलाइन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अब क्या करना है, अब आपको इस लेयर पे, जैसे कि ये जो टेक्स्ट वाला लेयर है, ये लेयर थंबनेल पे कंट्रोल की को दबाना है और माउस से एक बार क्लिक करना है, तो ये जो टेक्स्ट है वो सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नीचे वाला लेयर है ब्लैंक लेयर, जो ब्लैक कलर का आप बनाए हैं लेयर, उस पर सेलेक्ट करना है और डिलीट की प्रेस कर लेना है। उसके बाद ऊपर वाले लेयर को हाइड कर लेना है, तो ये नीचे वाला जो वीडियो है वो दिखने लगेगा इस तरह से। उसके बाद ये जो सिलेक्शन है इसको हटाने के लिए कंट्रोल डी करेंगे तो ये हट जाएगा। अब ये जो आप पे जो ब्लैंक लेयर में आप टेक्स्ट का जो शेप बना है उस पर डबल क्लिक करना है। यहाँ डबल क्लिक नहीं करना है या फिर यहाँ डबल क्लिक नहीं करना है। यहाँ खाली स्थान पे, जैसे कि इधर खाली है तो इस पे हम डबल क्लिक करेंगे और इसमें स्ट्रोक देंगे। यहाँ से हम टू का स्ट्रोक लेते हैं और उसके बाद कलर में आप कोई सा भी कलर ले सकते हैं, हम ब्लैक कलर ले लेते हैं। उसके बाद इसमें ग्लो इफेक्ट लगाना है, तो यहाँ से इनर ग्लो पे क्लिक करेंगे तो ये पूरे लेयर पे लगेगा। तो आपको इस पे नहीं करना है, आपको इसमें आउटर ग्लो पे क्लिक कर लेना है और यहाँ से जो कलर बॉक्स है इस पे क्लिक करके और कोई सा भी कलर अपने मर्जी से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से इसका साइज होगा, आप देखिए इस तरह से ये शो करेगा। तो आप जो भी लगाना चाहें आप लगा सकते हैं। उसके बाद ओके कर लेना है। अब आप क्या करेंगे, ये देखिए अब भी जो आपका animation जो वीडियो रेंडर करेंगे तो आपका यहीं से होगा, तो इसको भी आप कंप्लीट यहाँ तक रख लीजिए, इसको बड़ा करके पूरे जो टाइमलाइन है उतना तक, यहाँ तक मेरा animation चलेगा, यहाँ से स्टार्ट होगा और यहाँ तक ख़त्म। अब क्या करेंगे, हम आपको इसको प्ले करके दिखा देते हैं। ये रहा, तो कुछ इस तरह से आपका ये जो टेक्स्ट में वीडियो रहेगा इस तरह से चलेगा। अब बात करते हैं कि इसको सेव आप कैसे करेंगे वीडियो में। तो यहाँ से फाइल मेनू में जाएंगे और सबसे पहले तो आप यहाँ से सेव करके पीएसडी फाइल में सेव कर लीजिए, क्योंकि इसको अगर बाद में चेंज करना चाहें तो बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद अगर वीडियो में रेंडर करना है तो यहाँ से एक्सपोर्ट और यहाँ से रेंडर वीडियो। एक बात और बताना चाहूँगा जो कि हमने पिछले वीडियो में नहीं बताया है, तो अगर आप इसमें म्यूजिक लगाना चाहें तो यहाँ से जो प्ले हेड है इसको स्टार्ट में रखेंगे और यहाँ से देखिए ये म्यूजिक है, इस पे आपको क्लिक करना है और ऐड न्यू म्यूजिक, जैसे कि यहाँ भी ऐड ऑडियो कर सकते हैं या फिर इसमें भी कर सकते हैं। इसमें करेंगे तो ये ट्रैक नया बनेगा और इसमें करेंगे तो यहाँ ये मेमोरी का जो लोकेशन होगा, ड्राइव होगा, वहाँ से आप अपने मर्जी का कोई सा भी म्यूजिक सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से म्यूजिक भी लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है उसमें ऑलरेडी ऑडियो है, तो आपको इसमें लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं इसको रेंडर कैसे करेंगे वीडियो में। तो फाइल मेनू और एक्सपोर्ट, उसके बाद रेंडर वीडियो, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से कुछ ऑप्शन आएगा। तो यहाँ से नाम हम चेंज कर सकते हैं, यहाँ से फोल्डर पाथ लोकेशन चेंज कर सकते हैं और यहाँ से जो वीडियो का साइज होगा वो होगा। उसके बाद यहाँ से रेंडर वीडियो करेंगे तो ये रेंडर होना स्टार्ट हो जाएगा। कुछ इसमें समय लगेगा आपके जो सिस्टम के अनुसार। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसको हम रेंडर होने देते हैं।